हालो दोस्तों अंस टेक्निकल जॉब सेंटर योटूब चैनल पर एक बार फिर से मैं आप लोगों का स्वागत करता हूँ मैं हूँ प्रभाकर निशाद यानि की निशाद सर और आज मैं अपने योटूब चैनल अंस टेक्निकल जॉब सेंटर पर एक बहुत ही बड़ी कमपनी का नियो लेटेस्ट रिक्वायर्मेंट नोटिफिकेशन अपडेट लेके आपरों के सामने हूँ तो दोस्तों वीडियो में बने रहीएगा बहुत ही आसान भासा में बहुत ही सरल तरीके से पूरी जानकारी मैं इस नोटिफिकेशन अपडेट के बारे में बताने वाला हूँ कि ये जो रिक्वायर्मेंट निकल के आई है वो किस कमपनी की तरफ से आई है और आपका सेलेक्शन प्रोसेस क्या होने वाला है क्या सैलरी मिलेगी जोब लोकेशन कहा होने वाला है कौन-कौन से कैंडिटेट इस कमपनी के रिक्वायर्मेंट को अपलाई कर सकते हैं सारा क विएरण में आपको समझाता हूँ ठीक है तो दोस्तों जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे यह वो नोटिफिकेशन यह जो कंपनी है दोस्तों वह है ग्लोबल सीनसी प्राइवेट लिम्टेड यानि कि यह कंपनी जो है इसमें सीनसी मशीन का वर्क होता है तो आप लोग अगर ग्लोबल सीनसी प्राइवेट लिम्टेड कंपनी में जोब करना चाहते हैं तो आप लोग इस वीडियो को लाश्ट तक वाच करी गया पूरी जानकारी मैं आप लोगों को बहुत ही आसान भासा में समझाने वाला हूँ वी आर हीरिंग जॉइन आवर टेम यानि कि इन्होंने बताया है कि ये रिक्वाइर्मेंट निकली है ग्लोबल सीनसी प्राइवेट लिम्टेड में आप लोग इस कंपनी के साथ जुर सकते हैं ठीक है सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों एलेक्रिकल एंजिनियर की तो इसक ITI Diploma BE Electric है तो experience एक से तीन साल का experience इन्होंने पताया मांगा है अगर आपके पास आईटि आई डिप्लोंग और BE Electrical Department से qualification है और आपके पास एक से तीन साल का experience है तो आप लोग Electrical Engineer पोस्ट के लिए अप्लाई इस कंपनी में कर सकते हैं इस्किल रिक्वाइड की बात करें तो CNC VMC पैनल वाइरिंग एंड मसीन वाइरिंग नोलेज एबाउट फैनुक मेश्टु विसी सीमेंस एलेक्ट्रिकल प्रॉब्लम्स इंडेनी फिड एंड सॉल्विंग एविल्टी बिद आल कंट्रोलर्स यानि कि यह नोलेज जो है दोस्तों यह इस्किल जो होने वह हैं वह आपके पास होने चाहिए ठीक है तभी आप लोग इस कंपनी में एलेक्ट्रिकल इंजीनियर पोस्ट के लिए ज्वट कर सकते हैं आगे बढ़ते हैं दोस्तों क्वाल्टी इंजीनियर की पोस्ट के लिए बात करते हैं तो इसके लिए जो एजुकेशन रखा यह नोन है वह है डिप्लोमा बी मेकैनि ठीक है और इसके लिए टूटल पोष्ट है वह चार ठीक है इसके लिए experience वन से 4 एयर यानिकि एक से चार साल का experience होना चाहिए आपके पास और इसके लिए जो skill रख़ा है नो न वह है knowledge up instruments drawing reading emails office email communication analyze critical thinking problem solving skill good सब्सक्राइब आपके पास होने चाहिए तभी आप लोग क्वाल्टी इंजिनीर की पोस्ट के लिए सेलेक्शन इस कंपनी में ले सकते हैं ठीक है आप बात करते हैं दोस्तों CNC ऑपरेटर की तो इसके लिए जो पोस्ट है वो चार है एजुकेशन आइटियाई तो आइटियाई पास कैंडिडेट्स के लिए यह बहुत ही बड़ा मौका है अगर आपके पास एक से तीन साल का एक्सपेरियंस है और आपके पास जो नोलेज है वो होना चाहिए फैनियोग मिस्टिविसी कंट्रोलर ठीक है तो आप लोग CNC ओपरे बताता हूँ कि इसका जो लोकेशन रहेगा वो रहेगा राज कोट यानि कि यह जो कंपनी है वो राज कोट गुजरात की कंपनी है तो आपका जो जवाप है रहेगा वो रहेगा राज कोट कॉंटेक्ट वाट्साप वनली अगर आप लोग कोई इनफार्मेशन लेना है तो आप लोग डारेक्टली इस नंबर के इस वाट्साप पे कॉंटेक्ट कर सकते हैं मोबाइल नंबर है दोस्तों 92 27 89 79 75 यह है मोबाइल नंबर जो की वाट्साप नंबर है आप लोग इस पे वाट्साप के द्वारा चैट कर सकते हैं मैसेज कर सकते हैं जो भी इंफार्मेशन लेना है वो ले सकते हैं ठीक है send your resume at hrd.globalcnc.in और आप लोग अपना resume जो है दोस्तों वो send कर सकते हैं या तो आप लोग देख सकते हैं hrd.globalcnc.in ठीक है यह जो company है दोस्तों global cnc private limited company मैंने पहले ही बता है और इसका जो location है वो है यह थी पूरी जानकारी global cnc private limited की तरफ से जो requirement निकली हुई थी आई टी आई डिप्लोमा और बीटिक वालों के लिए मैंने उसकी पूरी जानकारी जो भी इस notification में था वो मैंने आप लोग को बता दिया हूं फिर भी कोई doubt है तो दोस्तों आप लोग इस WhatsApp नंबर से डारेक योज अफ्लोड होती हैं आप लोग अगर campus placement के माध्यम से job करना चाते हैं या private company में आप job करना चाते हैं तो आप लोग हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं हमारे चैनल पे 10th 12th ITI Diploma Graduate B.Sc B.T.C. बीटिक लेबल की जो भी कंपनियों के campus placement भरती notification अपडेट आता है या फिर government job जो भी in-level का निकलता है तो हम अपने चैनल के माध्यम से सबसे पहले आप लोगों तक information पहुचाने की कोशिस करता हूं ठीक है तो दोस्तों ये जानकारी कैसी लगी आप लोग comment करके जरूर बताएगा या और अगर हमारी वीडियो ज इनफार्मेशन आप लोगों को अच् अब तक के लिए दोस्तों थैंक्यू धन्यवाद जैहिन दोस्तों